ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी हम Review करने वाले हैं मराठी ऐतिहासिक फिल्म रावरंभा का। इसे हम एक ऐतिहासिक फिल्म भी कह सकते हैं या फिर हिस्टोरिकल रोमांटिक फिल्म भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर राव और रंभा इन दोनों के प्रेम पर भी काफ़ी फोकस किया गया है। पर उसके साथ ही जो हमारा गौरवशाली इतिहास है, छत्रपति शिवाजी महाराज के वीर मावड़ाओं का जो शौर्य एवं पराक्रम है, उनका जो बलिदान है, उस पर भी उतना ही फिल्म में फोकस किया गया है। देखिए, जितने मित्र हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं वे जानते हैं कि पिछले छः वर्षों में मराठी फिल्म इंडस्ट्री से हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके वीर मावड़ाओं के शौर्य एवं पराक्रम पर आधारित कई सारी फिल्में आई है पिछले छः वर्षों में। आ, उनमें से कुछ फिल्में मुझे काफ़ी पसंद आई है, कुछ फिल्में थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग थी। और शरद केलकर जी के साथ में जो पिछली फिल्म आई थी हर हर महादेव, जिसे हिंदी में भी रिलीज़ किया गया था, आपको याद आ, याद होगा, वो फिल्म काफ़ी निराशाजनक थी। मतलब टेक्निकली अच्छी बनी हुई थी, पर जहाँ तक बात है इतिहास को जिस प्रकार से उन्होंने प्रस्तुत किया है या जहाँ तक बात है भावनाओं की, इमोशंस की, तो वहाँ पर वो फिल्म बहुत बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट करती है। और ये जितनी भी फिल्में ऐसी ऐतिहासिक फिल्में मराठी फिल्म इंडस्ट्री से आई है, वो सभी के सभी काफ़ी लिमिटेड बजट के साथ में बनी हुई है। और मैंने कई बार इससे पहले भी कहा है कि मराठी फिल्म इंडस्ट्री को ज़्यादा क्वांटिटी की अपेक्षा क्वालिटी पर फोकस करने की आवश्यकता है, क्योंकि लगातार बहुत सारी एक के बाद एक के बाद एक लगातार फिल्में आती जा रही है। उसकी अपेक्षा एक ही फिल्म काफ़ी भव्य बजट के साथ में, भले ही बहुत ज़्यादा नहीं पर फिर भी एक अच्छी प्रोडक्शन वैल्यू लगे, उस प्रकार से फिल्में बननी चाहिए। भले ही एक वर्ष में एक ही फिल्म आए, पर अच्छे बजट के साथ में और पूरे राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें उसे रिलीज़ किया जाए, ताकि सब तक हमारा ये गौरवशाली इतिहास पहुंच पाए। तो आज इसी कारण से रावरंभा देखने के लिए मैं बहुत ही कम एक्सपेक्टेशंस के साथ में थिएटर में गया था, क्योंकि लगातार फिल्में एक के बाद एक के बाद आ रही है, तो मैंने अपने एक्सपेक्टेशंस को कम ही रखा था। इसके डायरेक्टर हैं अनूप जगदाळे, प्रोड्यूसर है शशिकांत पवार। फिल्म में Shantanu Moghe, Om Bhutkar, Monalisa Bagal, कुशाल बद्रिके, अशोक समर्थ आदि आदि मुख्य भूमिका में है। फिल्म मात्र दो घंटे और बारह मिनट की है। देखिए दोस्तों, आपको याद होगा आज से छः महीने पहले एक फिल्म को अनाउंस किया गया था, पैन इंडिया फिल्म उसे कहा गया था। महेश मांजरेकर जी उसे डायरेक्ट करने वाले हैं, अक्षय कुमार उस फिल्म में छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमिका में दिखेंगे, ऐसा बताया गया था। फर्स्ट लुक भी उन्होंने जारी किया था। वेडात मराठे वीर दौडले सात, ऐसा मराठी में उसका नाम है, हिंदी में शायद कुछ अलग नाम के साथ में वे रिलीज करने वाले हैं। तो उस वीडियो में मैंने जो इतिहास आपको बताया था, उसी इतिहास पर रावरंभा ये फिल्म भी आधारित है। यहाँ पर बस इस इतिहास को राव और रंभा इन दोनों के दृष्टिकोण से दिखाया है। सेंटर में राव और रंभा ये दोनों पात्र है, मुख्य फोकस उन पर है।
देखिए, हिंदवी स्वराज्य के सेनापति या जिन्हें सरनोबत भी कहा जाता है, प्रतापराव गुजर, उन्हें आदिलशाही के क्रूर आताताई सेनापति बहलोल खान को रोकने का उत्तरदायित्व सौंपा गया था। बहलोल खान हिंदवी स्वराज्य पर आक्रमण करने के लिए आगे बढ़ रहा था, मंदिरों को तोड़ते हुए, अन्याय अत्याचार करते हुए वो आगे बढ़ रहा था। तो प्रतापराव गुजर जी ने अन्य मावड़ाओं के साथ में मिलकर बहलोल खान को रोका भी और उसे हराया भी। बहुत बुरी तरीके से बहलोल खान की हार हुई थी। पर हारने के बाद में, जैसा कि बहलोल स्वभाव के अनुसार कपटी की तरह बहलोल खान गिड़गिड़ाने लग गया, क्षमा याचना करने लग गया। ये कहने लगा कि छत्रपति शिवाजी महाराज तो दया करने के लिए जाने जाते हैं, जो उनकी शरण में आता है, मैं आपकी शरण में आ रहा हूँ, मुझे क्षमा कर दीजिए, आगे से मैं कभी आक्रमण नहीं करूँगा। इस प्रकार की बातें बहलोल खान धूर्तता से वहाँ पर करने लगा। प्रतापराव गुजर जी को छत्रपति शिवाजी महाराज ने पहले ही बताकर भेजा था कि बहलोल खान एक जहरीला सांप है और उसे कुचलना आवश्यक है, किसी भी हालत में उसे जीवित मत छोड़ना। ये महाराज ने पहले ही बताया हुआ था। पर फिर भी बहलोल खान जब गिड़गिड़ाने लग गया तो प्रतापराव गुजर जी ने बहलोल खान को छोड़ दिया था। ये एक बहुत बहुत बड़ी गलती थी। ये बात जब छत्रपति शिवाजी महाराज को पता चली तो उन्होंने पत्र लिखा था प्रतापराव गुजर जी को कि जब तक बहलोल खान को तुम पकड़ नहीं लेते तब तक मैं तुम्हें मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देखूंगा। महाराज बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे क्योंकि बहलोल खान वापस आक्रमण करेगा ये निश्चित था और वैसा ही हुआ। बहलोल खान फिर से स्वराज्य पर आक्रमण करने के लिए आगे बढ़ बढ़ने लगा और वही उसके जो अन्याय अत्याचार थे वो फिर से शुरू हो गए। प्रतापराव गुजर जी बहुत दुखी हो गए और उसके बाद में वे अकेले ही दौड़ पड़े। बाकी उनके साथ में जो अन्य मावड़ा थे किसी को भी उन्होंने साथ नहीं लिया क्योंकि उन्हें इतनी आत्मग्लानि और पश्चाताप हो रहा था कि वे अकेले ही निकल पड़े। पर छह और वीर मावड़ा थे वहाँ पर, उन्होंने देखा और उनके साथ में वे भी प्रतापराव गुजर जी के पीछे पीछे वे निकल पड़े। तो ये जो सात जिन्हें छत्रपति शिवाजी महाराज बाद में उन्होंने सप्तर्षि कहा हिंदवी स्वराज्य के, तो वे सात मावड़ा दौड़ने बहलोल खान को बहलोल खान पर आक्रमण करने के लिए वे दौड़ पड़े। तो इसलिए कहा जाता है कि वेडात मराठे वीर दौड़ले सात, सात यानी सेवन। तो उन्हीं सातों में से एक थे राव, और रंभा के साथ में उनका विवाह होने वाला था, परंतु विवाह को छोड़कर राव प्रतापराव गुजर जी के साथ में बहलोल खान पर आक्रमण करने के लिए फिर से निकल पड़े। पर सातों ही वे वीर मावड़ा उनको बहलोल खान और उनकी हज़ारों की, पंद्रह हज़ार से ज़्यादा की बहलोल खान की सेना थी। उन्होंने सातों वीर मावड़ाओं को बहुत ही निर्ममता से मारा, वे वहाँ पर वीर गति को प्राप्त हुए। तो ये जो पूरा इतिहास है इसे राव और रंभा इन दोनों के दृष्टिकोण से इस फिल्म में दिखाया है। देखिए, जो महाराष्ट्र से मित्र जुड़े हुए हैं वे जानते हैं कि Shantanu Moghe जी छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमिका में कितने ज़्यादा, बिल्कुल उनसे ज़्यादा बढ़िया तरीके से इस भूमिका को शायद ही कोई कर सकता है। बहुत बढ़िया लगते हैं। और इस फिल्म में भी Shantanu Moghe जी ने ही छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमिका को निभाया है। और बाकी भी प्रतापराव गुजर, उनकी भूमिका अशोक समर्थ उन्होंने प्ले की है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस था उनका। ओम भूतकर, उनका भी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया था। और Monalisa Bagal जिन्होंने रंभा की भूमिका निभाई है, उनके चेहरे पर वो जो एक, एक भोलापन, मासूमियत जो होनी, सौम्यता जो जो होनी चाहिए और उसके साथ में ही जो एक वीरांगना का तेज भी जो होना चाहिए, वो दोनों ही हमें उनके चेहरे पर दिखाई देता है। तो सभी के परफॉर्मेंसेस बहुत बहुत बढ़िया थे फिल्म में। हाँ, फिल्म लिमिटेड बजट के साथ में बनी हुई है, ये बात हमें फील होती है, पर फिर भी ओवरऑल कुछ बातों को हम इग्नोर कर पाते हैं। फिल्म का इतिहास को बहुत अच्छी तरीके से फिल्म में प्रस्तुत किया गया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, ज़बरदस्ती का कहीं पर भी वो सेकुलरिज्म वगैरह उन्होंने यहाँ पर नहीं डाला है। हाँ, जो एक कई फिल्मों में ज़बरदस्ती उपदेश देने के लिए वो बातें जो डाली जाती है, वो यहाँ पर इस फिल्म के मेकर्स ने नहीं डाली है। ये बात मुझे बहुत पसंद आई। कुल मिलाकर मैं तो आप सभी मित्रों की फिल्म डेफिनेटली रिकमेंड करता हूँ। अब हिंदी में तो ये फिल्म रिलीज़ नहीं हुई है, जहाँ पर इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ में अवेलेबल हो, आप एक बार चेक कर लेना पहले टिकट बुक करने से पहले। पर मैं तो भले ही इंग्लिश सबटाइटल्स नहीं भी हो तो भी कहूँगा कि आप निश्चित रूप से इस फिल्म को आप अवश्य देखना। आ, कुछ बातें भाषा से भी परे होती हैं, आप समझ जाएंगे जो भी फिल्म में आप देख रहे हैं। मैं रावरंभा को दूंगा eight out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो यूए सर्टिफिकेट के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ किया गया है। वायलेंस मतलब अब युद्ध के सीन हैं, तलवार पेट में डालने के, गला चीरने के आदि भी कई सारे सीन फिल्म में हैं और यूए सर्टिफिकेट के साथ इसे थिएटर में रिलीज़ किया गया है। बिल्कुल पूरे परिवार के साथ में, बच्चों के साथ में इस फिल्म को देख सकते हैं। बाकी दोस्तों, आपने अगर इस फिल्म को देखा है तो आपका अनुभव कैसा रहा मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।